Hello friend, welcome to your own channel Dailystock. तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम Ami Organics के डिटेल एनालिसिस के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको Ami Organics के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। तो देखिए, ये जो कंपनी है ये स्पेशलिटी केमिकल्स बनाने का ये कंपनी काम करती है। और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो ये जो एपीआई जो कि ड्रग के अंदर यूज़ किए जाते हैं, यानी कि जो टैबलेट्स वगैरह होते हैं, जो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स होते हैं, उसके ये जो एपीआई होते हैं वो ये कंपनी बनाने का काम करती है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो एग्रोकेमिकल्स और फाइन केमिकल्स के लिए जो मटेरियल यूज़ किए जाते हैं वो भी ये कंपनी बनाने का काम करती है। तो एक तरीके से एक स्पेशलिटी केमिकल वाली ये कंपनी है। तो उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो कंपनी की वन फोर्टी थ्री रुपीज़ की बुक वैल्यू है और eight hundred and sixty seven rupees पे ये कंपनी का स्टॉक भी चल रहा है। तो अगर हम बुक वैल्यू के हिसाब से अगर हम बात करेंगे तो around six to seven times के लगभग ये कंपनी हमें ट्रेड होती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ पे कंपनी बिल्कुल डेट फ्री है, तो वो एक काफ़ी अच्छी बात है। इसके अलावा अगर हम देखेंगे तो आरओसी का नंबर यहाँ पे कंपनी का अराउंड 23% है और आरओई का नंबर भी अराउंड 20% हमें नजर आता है। तो जो कंपनी के रिटर्न रेशियोज जो वो यहाँ पे काफ़ी अच्छे हैं। लेकिन अगर हम वैल्यूएशन की बात करेंगे तो अराउंड 44 के पी रेशियो पे ये कंपनी ट्रेड हो रही है और अराउंड 18 का इंडस्ट्री का पी हमें नजर आता है। तो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम वैल्यूएशन पे ये कंपनी ट्रेड हो रही है। तो वहाँ पर अगर एक दो बैड क्वार्टर्स अगर इस कंपनी के देखने को मिलते हैं तो डेफिनेटली मार्केट उसे काफ़ी नेगेटिव वे में ट्रीट कर सकता है। अब इसके अलावा अगर हम देखेंगे तो देखिए यहाँ पे ये दो साल में तो इतनी ज़्यादा ग्रोथ हमें देखने को नहीं मिली थी, लेकिन 2021 में अगर हम देखेंगे अराउंड 100 करोड़ से कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स बढ़े थे। इन परसेंटेज वाइज अगर हम बात करेंगे अराउंड 40 परसेंटेज की ग्रोथ हमें यहाँ पे रेवेन्यू में देखने को मिली थी। और अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो 100 परसेंटेज से यहाँ पे नेट प्रॉफिट का नंबर कंपनी का ग्रो हुआ था। उसके बाद अगर हम देखेंगे यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो अराउंड 180 करोड़ से रेवेन्यू का नंबर कंपनी का बढ़ा है। इन परसेंटेज वाइज अगर हम बात करेंगे अराउंड 55 टू 60 परसेंटेज की ग्रोथ हमें यहाँ पे देखने को मिली थी। लेकिन अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे, जो मार्जिन पे प्रेशर हमें देखने को मिला है, जो इन्फ्लेशनरी प्रेशर हमें इन कंपनीज के ऊपर देखने को मिला है, तो वहाँ पे इतना ज़्यादा ये नंबर देखने को नहीं मिला था। अराउंड थर्टी परसेंटेज से नेट प्रॉफिट का नंबर यहाँ पे कंपनी का बढ़ा था। तो देखा जाए तो इस ईयर में ये जो अगर हम देखेंगे जो इन्फ्लेशन का प्रेशर रहा है उसकी वजह से थोड़े मार्जिन कम हुए हैं। तो जैसे जैसे यहाँ पे नॉर्मल सी आएगी, इन्फ्लेशन नॉर्मल होगा, वहाँ पे डेफिनेटली ये इसी सेम रेवेन्यू के नंबर पे कंपनी का जो प्रॉफिट है वो अराउंड 80 करोड़ का हमें देखने को मिल सकता है। तो अब अगर हम यहाँ पे पिछले कुछ क्वार्टर्स से अगर हम बात करेंगे तो देखिए 91, 92, 93, फिर उसके बाद में 113 करोड़, फिर 122, फिर 141, फिर 144 करोड़। तो देखा जाए तो पिछले ये लगभग अगर हम देखेंगे तो अराउंड पिछले सेवन क्वार्टर्स का डेटा है और पिछले सेवन क्वार्टर्स से लगातार कंसिस्टेंटली कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स ग्रो हुए हैं। और अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो कुछ क्वार्टर में यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर इंपैक्ट पड़ा है।
जो रॉ मटेरियल कॉस्ट की वजह से इंपैक्ट पड़ा है। बाकी अगर हम देखेंगे तो पिछले तीन क्वार्टर से तो लेकिन लगातार हमें यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट है कंपनी का वो हमें इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। तो ऑल ओवर अगर हम देखेंगे तो पहले कंपनी 20 करोड़ के नीचे का नेट प्रॉफिट पर क्वार्टर में रिपोर्ट करती थी और पिछले क्वार्टर में कंपनी ने पहली बार 20 करोड़ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट एक क्वार्टर में रिपोर्ट किया है। तो अगर हर क्वार्टर में ये कंपनी अगर 21 करोड़ का प्रॉफिट रिपोर्ट करती है तो अराउंड 84 करोड़ के नेट प्रॉफिट कंपनी के हो सकते हैं। और लगभग अगर आप देखोगे तीन बत्तीस सौ करोड़ के लगभग का कंपनी का मार्केट कैप है, तो वहां पर अगर हम देखेंगे अराउंड 38 टू 39 टाइम्स का कंपनी का पी रेशियो वहां पे निकल कर आएगा। तो देखा जाए तो एक एक स्मॉल कैप कंपनी है, तो यहाँ पे ग्रोथ अपॉर्चुनिटी काफ़ी ज़्यादा है, तो यहाँ पे परसेंटेज वाइज काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ भी इस कंपनी में देखने को मिल सकती है। तो अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करेंगे तो प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे अराउंड 41 परसेंटेज के लगभग है। लेकिन अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे एफ ने पिछले क्वार्टर में अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है और जो हमारे डी आई हैं उन्होंने भी पिछले क्वार्टर में अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है। लेकिन अगर हम जनरल पब्लिक की अगर हम बात करेंगे तो उनकी होल्डिंग यहाँ पे थोड़ी सी कम हुई है। लेकिन फिर भी अगर हम देखेंगे 51 परसेंट यानी कि ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे जो कंपनी की 51 परसेंट की होल्डिंग है वो यहाँ पे पब्लिक के पास है। और रिसेंटली ये कंपनी लिस्ट हुई है तो वहाँ पे इतनी ज़्यादा पब्लिक के पास होल्डिंग नहीं होनी चाहिए। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में ये बोलूँगा कि थोड़ा कॉशियस अप्रोच हमें यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखते हुए यहाँ पे रखना चाहिए। तो अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के पीयर कंपैरिजन की अगर हम बात करेंगे तो देखिए शिल्पा मेडिकेयर ये जो कंपनी है ये अराउंड 66 के पी रेशियो पे ये कंपनी ट्रेड हो रही है। बाकी जितनी भी कंपनीज अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो उनके वैल्यूएशन के नंबर इस कंपनी से हमें कम नजर आते हैं। लेकिन देखिए ये जो सारी कंपनीज का कंपेरिजन यहाँ पे किया गया है ये फार्मा कंपनीज के साथ किया हुआ है, जिनके अगर हम पिछले कुछ क्वार्टर्स की अगर हम बात करेंगे तो इतने अच्छे क्वार्टर्स नहीं रहे हैं। लेकिन अगर हम Ami Organics की बात करेंगे तो पिछले कुछ क्वार्टर कंपनीज के लिए काफ़ी अच्छे रहे हैं, इतना ज़्यादा इन्फ्लेशनरी प्रेशर देखने को नहीं मिला है। बाकी ये जो कंपनीज है इनके दो सिक्वेंशियल वाइज अगर हम बात करेंगे तो इनकी प्रॉफिटेबिलिटी कम हुई है, लेकिन हमें Ami Organics में ऐसा देखने को नहीं मिला है। ऑल्दो यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट के मार्जिन है कंपनी के वो कम हुए हैं, लेकिन यहाँ पे at the end net profit का नंबर कंपनी का कम नहीं हुआ है। तो अब अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो 866 रुपीज़ पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है, अराउंड 1434 रुपीज़ का इसका हाई है। तो वहां से अगर हम देखेंगे अराउंड 40 परसेंट का करेक्शन ऑलरेडी इस स्टॉक में हो चुका है। तो देखिए जो चाइना प्लस वन स्ट्रेटेजी के अंदर अगर हम बात करेंगे, जिस तरीके से केमिकल्स की demand all over the world यहाँ पे इंक्रीज हो रही है, तो वहाँ पे डेफिनेटली ये स्टॉक आपके रडार पे होना चाहिए। और एक स्मॉल कंपनी अगर आप देखोगे हार्डली तीन हज़ार करोड़ के लगभग का मार्केट कैप है। तो अगर यहाँ पे परसेंटेज वाइज अगर ये कंपनी ट्वेंटी फाइव थर्टी परसेंटेज से ग्रो होती है तो मेरे ख्याल से वैल्यूएशन का नंबर जस्टिफाइड है। इतना ज़्यादा प्रीमियम वैल्यूएशन पे ये कंपनी अभी ट्रेड नहीं हो रही है। तो ऑल्दो मेरे ख्याल से जिस तरीके से अभी मार्केट में सिचुएशन नजर आ रही है तो वहाँ पे स्टैगर्ड वे ऑफ इन्वेस्टिंग ही सही रहेगा। मेरे ख्याल से अगर आपको केमिकल कंपनी में अगर इन्वेस्ट करना है, अगर स्मॉल कैप कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो इस कंपनी में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन मेरे ख्याल से अगर आपको फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है तो स्टैगर्ड वे ऑफ इन्वेस्टिंग ही यहाँ पे सही रहेगी। अभी जितना अमाउंट है उसका थर्टी परसेंट आप इसमें डाल दीजिए, फिर उसके बाद में जो सेवेंटी है वो आप मंथ वाइज डालते जाइए या फिर वीक वाइज आप डाल सकते हैं। तो कि उससे क्या होगा, या तो आप एकदम ऑल टाइम हाई पे नहीं लेंगे या फिर ऑल टाइम लो पे नहीं लेंगे, तो आपका जो एवरेज प्राइस है वो एकदम मीडियम मीडियम पे आ जाएगा और वहाँ पे डेफिनेटली आपके जो रिटर्न है वो काफ़ी अच्छे आएंगे। क्योंकि अगर आप टाइमिंग करने जाओगे तो जो अच्छी कंपनीज होती है वो टाइमिंग करने में वहाँ पे थोड़ी मिस आउट हो जाती है। आप ही बोलोगे कि आठ सौ रुपये पे आएगा तभी मैं बाय करूँगा, तो कभी कभी ऐसा हो जाता है कि आठ सौ दस रुपये आठ सौ बारह का लो बना के तो वहाँ पे वहाँ से रिकवरी दे जाता है। तो इसीलिए मेरे ख्याल से आपने वो चीज़ें माइंड में रख के यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। और बाकी अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं बने रहिए, तो उसमें मेरे ख्याल से कोई इशू मुझे यहाँ पे नजर नहीं आता। और अगर आप लॉस में तो अगर आप एवरेज करना चाहते हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे एवरेज किया जा सकता है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि Ami Organics के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.